ऐसे श्रीज़ के सभी महाराम समय को जब जनम हुआ तो महराणी कुषिलाको दर्शना कराने हाँ पर्हूराम कुल अई तरु ये रखुकुल की खुल्य कुल और किसा ने की तो दिए राजा रघुनी है भगवां पर्हुराम के पूर्वेट्थ है तो इसमें तेन मंदिर तीन मंदिर तेन मंदिर तिरे महाकाली तेन माहलक्षिमी तेन महासुत्र देवी भागवत के शाथवे अध्धाय और ग्याराव असकंद में इनका वर्रान दिया गोटेगोड़ा तिर्गोडा महराँनी का से महाकाली महालक्ष्मी हाब महारशित की रूप में हाब मेराज मान रजयोगुर अत-पवर्गुर्ण जो भी लोग मन्नत मानते हैं महाम महारानी से उसको महारानी से पूर कोरती करती है और ए कहते हैं कि आयोध्या का जो फल है कि नहीं नहीं आपकी आपने मुझे बदाया इसके लारे में और लोगों के भी नाम है यहां के सबसे नीचे वाला क्योंकि हनवान गड़ी का सबसे नीचे वाला क्योंकि हनवान गड़ी नीचे वाले हिस्ते में हनवान गड़ी आते हैं यहां परेश किस्वरी जी की पूजा होती है माता जी की यहां आरती होती है तो यहां जैसली राम नहीं है यहां सीता राम है आजी यहां सीता राम है क्या बात है यहां पर क्या है सीता राम है यहां है सीता राम सीता राम के द्वारा इसको दिया गया है उनको दिया जाता है उपहार चुरूत तो कैके जी ने अपनी सबसे ज्यादा प्रिय थी तो अपना अपना ही माल कैके जी ने सीता जी को समझ कर दिया कि आप ये लिए यह जो दिब्रकना वहन है यह यह माता सहिता जी को कनक माने होता है सोना तो यह पहले सोने का था पूरा लेकिन कुछ कालवाद इसमें उपर के जो बने हुए है उस सोने निकाल के रख देगे बीच में सिर्क अंदर का ही गर्वगरी है जो सोने और चांदियों से मुकुट्चे बना हुआ अंदर वाला स सारा कंप्लीट है कई मन सोना था यहां पर इस कनक भवन में पाजी जो इन्होंने बताया उस प्रसंग को मैं बता देता हूँ अब सोना और वो तो मैं नहीं जानता लेकिन मैं इतना जरूर बता सकता हूं राम सबसे पहले जब उगते थे तो चरण सपर्ष करने जाते थे और सबसे पहले वो किस के पास जाते थे कई कई के पास और कई कई का सबसे पहले वो चरण बंदन करते थे पाजी यही यहां से इसलिए वो मर्यादा पुरुशोता